रीवा में 10 जनवरी को मुस्लिम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने मौन जुलूस निकालकर NRC और CAA और NPR जैसे कानून को रद्द करने और मोदी सरकार के खिलाफ राष्ट्रपति और न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। जहाँ मुस्लिम के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बैनर तले रीवा के छोटी दरगाह कैंपस में सभी लोग इकट्ठे हुए और मौन जुलूस निकाला, जो शहर के प्रमुख मार्गों से होकर गुजरा। एसडीएम फरहीन खान को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा है। जुलूस में हजारों की तादाद में महिला, पुरुष एवं बच्चे शामिल हुए हैं।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा NRC और CAA के विरोध में एक रैली निकाल करके ज्ञापन सौंपा गया है माननीय राष्ट्रपति महोदय के नाम पे, जो कि कलेक्टर महोदय के द्वारा हम प्रेषित किया जाएगा।
तकरीबन पचास हजार अधिकारी और कर्मचारी शासन के लगे और 1600 करोड़ रुपए खर्च हुए। तीन करोड़ वाले प्रदेश में हम 130 करोड़ हैं। अगर NRC की जाती है तो वो रुपया कहाँ से आएगा? हम दो लाइन में कहना सिर्फ इतना चाहते हैं कि हमने अपना सर्विस प्रोवाइडर चुना था कि हमारे लिए वो तमाम वो व्यवस्थाएं बनाएगा जिससे हिंदुस्तान की जनता का और देश का विकास होगा। और ये विनाश वाली सरकार है। हम लोग पिछली गवर्नमेंटों से थक चुके थे, उनके तानाशाही से थक चुके थे, तो परिवर्तन किया हम लोगों ने कि ये नए लोग आएंगे और ये कुछ विकास करेंगे। तो किराएदार ही मकान को कब्जा करके मकान मालिक से पूछता है कि बताओ तुम मकान मालिक हो तो कैसे हो, साबित करो। अरे यह साबित करें कि हमारे वोट से इन्होंने सरकार बनाई है, अगर हम अवैध हैं तो इनकी सरकार भी अवैध है। यही कहना है हमारा। इस देश की जनता को परेशान ना करें, देश में रोजगार के अवसर पैदा करें, रोड सड़क नाली बनाएं, कल कारखाने पैदा करें और हमारा जो देश का टैलेंट, हमारे जो देश भारत देश में टैलेंट बहुत है, जो अन्य देशों में जाकर के अपनी आ, मतलब अपनी सेवा दे रहा है, वो ऐसा कुछ करें कि हमारा टैलेंट यही हो। कलाम की तरह, एपीजे अब्दुल कलाम की तरह हजारों एपीजे अब्दुल कलाम हिंदुस्तान में पैदा हों और इस देश को मजबूत करें।